Hello guys, welcome back to my new videos में बात करेंगे nifty बैंक के बारे में। प्रेशर देखने को मिला था हमें फ्राइडे के दिन bank nifty के अंदर, बट हमने दो बढ़िया डेढ़ सौ पॉइंट और सौ पॉइंट का ट्रेड बनवाया था। जाएंगे टेलीग्राम के ऊपर और आपको दिखाना चाहते हैं तो अगर आप यहाँ पे जाओगे, चेकआउट करोगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको टेलीग्राम का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हमारा एसएल गया था पंद्रह पॉइंट का nifty में, then डेढ़ सौ पॉइंट का ट्रेड हमें bank nifty में मिला और एक हमें कॉल साइड में सौ पॉइंट का ट्रेड मिला। आप लोग को भी जहाँ मैंने लेवल्स बताए वहाँ से बढ़िया मोमेंटम मिला। और ये रहा वहाँ का प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट जो हमारे मेंबर्स ने ट्रेड किया। ठीक है, हमारे मेंबर्स ने 135 पॉइंट भी पकड़े हैं। ये जो 2000 बनाए ना, ये एक लॉट पर बनाए, समझ सकते हो आप। चलिए, और आपको देखना है तो और पीछे जाइए, यहाँ पर आपको और पुराने दिनों की ट्रेड्स, प्रॉफिट लॉस देखने को मिल जाएगा। और देखना है तो आपको पिन कमेंट में देखिए, पिन कमेंट में आपको बहुत सारी ट्रेड्स देखने को मिल जाएंगी। पॉइंट है, मैं आपको प्रॉफिट लॉस दिखाना नहीं चाहता, बट मजबूरी है दिखाना। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि आप ट्रेड देखो, आप ये देखो कि अगर आपने वो ट्रेड ली होती तो क्या होता, आप प्रॉफिट में होते, लॉस में होते, क्या होता आपके साथ। उस पर आप ज़्यादा ध्यान दो, बजाय किसी का पीएनएल देखने का, प्रॉफिट देखने का, अरे इसने इतना कमा लिया मैं भी इतना कमा लूँगा। अगर आप उस वे में जाओगे तो दिक्कत है, क्योंकि सबका करने का तरीका अलग है, सबके फियर अलग हैं। कोई एक लाख का लॉस करके आया है यहाँ पर, कोई पचास लाख का, तो कोई बीस हज़ार का। जिसने जितना कम यहाँ पे लॉस किया है वो उतना ही ज़्यादा चीज़ों को समझ के करने की कोशिश करता है, क्योंकि वो सही गाइडेंस में आ गया है। तो ये चीज़ है, आप लोग थोड़ा उस चीज़ पे ध्यान दीजिए। अब बात करें मार्केट की, तो हमें थोड़ा सा bank nifty में प्रेशर देखने को मिल रहा है, नो डाउट। आप अगर H D F C bank की बात करें तो चार परसेंट के आसपास ये डाउन है लास्ट डे। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे वीकली चार्ट लगाऊं तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि मैंने आपको बाइंग के लिए तो चौदह सौ के नीचे ही बोला था इसमें। और ये देखो, इसने अपना ऑल टाइम हाई अठारह सौ मारा और वापस नीचे आ गया। चैनल आप देख सकते हो तेरह सौ से सत्रह सौ, तेरह सौ से सत्रह सौ, एक बार नहीं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच से छः बार ये जा चुका है, आ चुका है, जा चुका है, आ चुका है। तो मैंने कोटक बैंक और H D F C bank में बार बार आपको बोला है लोअर लेवल पे बाय करो, अपर लेवल पे चाहो तो होल्ड करो, चाहे तो बेच दो। तो वापस से घूम गया है, वापस से प्रेशर देखने को मिल रहा है, तो मंडे को इसमें और गिरावट देखने को मिल सकती है, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर इसमें गिरावट दिखेगी तो आपको bank nifty में भी बढ़िया फॉल देखने को मिलेगा। रिलायंस तोड़ू all time high no doubt, but मेरे बाइंग लेवल ऑलरेडी बहुत पहले निकल चुके हैं और जब आना चाहिए था छब्बीस सौ के आसपास तब ये आया नहीं है। पिडिलाइट बहुत बढ़िया चल रहा है, ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। डी मार्ट बहुत बढ़िया चल रहा है, छत्तीस सौ पैंतीस सौ पे आपको बाइंग कराई थी, इसमें मैंने तीन हज़ार बत्तीस सौ पे बाइंग कराई थी। तो ये सारे स्टॉक बढ़िया काम कर रहे हैं। वोल्टास थोड़ा सा रुका है, ठीक है, अपना ऑल टाइम हाई बना चुका है, तो अभी कुछ कह नहीं सकते आगे और इसकी लंबी दौड़ है, लेकिन वही है कि आपने इसको सही टाइम पे ख़रीदा है, वो क्वेश्चन है। चलिए, ये तो हो गई स्टॉक्स की बात जो मैंने आपको बहुत पहले से मैं देता हुआ आ रहा हूँ। अब आप ले रहे हैं, नहीं ले रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो मेरी हेडेक नहीं है। अब बात कर लेते हैं, यहाँ पर लास्ट के तीस मिनट में एक मूव आया, लेकिन उसके बाद भी हमारा nifty bank 500 point down close हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या देखने को मिल रहा है, हमें देखने को मिल रहा है एक रेजिस्टेंस एरिया, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस एरिया जब टूटेगा तब हमको कुछ दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर एक गैप, तो गैप फिल होना चाहिए, है ना, गैप फिल होगा। nifty में तो हुआ, nifty तो अच्छा एटलीस्ट पॉजिटिव में आके क्लोज किया, लेकिन यहाँ से और ये जो गैप है, ठीक है, सबसे पहला टारगेट होगा ये वाला एरिया हमारा, ठीक है। हमारा मार्केट कहाँ है अभी, ये है बावन हज़ार सात सौ का लेवल। यहाँ से दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ पॉइंट की हमको यहाँ तेज़ी देखने को मिल सकती है। तिरपन हज़ार और बावन हज़ार नौ सौ के बीच में एक आपको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, यानी कि अगर हम कल इसके ऊपर निकलते हैं मंडे को तो यहाँ तक जा सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन दी बैंक्स, कैसा H D F C bank में क्या देखने को मिल रहा है मॉर्निंग टाइम में। अगर उसमें गिरावट दिखी तो हम यहाँ पर कहीं पर भी आ सकते हैं मॉर्निंग में ही, ये भी ध्यान रखना आप लोग, ओके। अगर नीचे आते हैं तो हमारा सपोर्ट एरिया ये रहा बावन हज़ार चार सौ तीन सौ का, बावन हज़ार पाँच सौ का, यानी कि ये मान लो this is your support area. अगर यहाँ से ब्रेकडाउन होता है तब आगे की कहानी सोची जाएगी, ठीक है। तो इसको बड़ा कर दें, देख के रखना भाई, नीचे से एक ट्रेंड लाइन आ रही है, इसको भी देख लेना। तो अगर ब्रेकडाउन होगा तो आपको कौन से लेवल देखने को मिलेंगे, देन ये वाले लेवल, यानी कि हमारा मार्केट वापस से बावन हज़ार पे आ जाएगा। कहाँ से कहाँ कहाँ तक गया ये, तिरपन हज़ार से बावन हज़ार पे आ जाएगा। अगर सही मूव नहीं रहा, मतलब सही पॉजिटिविटी नहीं रही, तो हम वापस से वहाँ पर आ जाएंगे, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। मार्केट ट्राई करेगा होल्ड करने का, अगर कोई और नेगेटिव न्यूज़ रही तो फिर बढ़िया फॉल आपको देखने को मिलेगा। तो उस तरीके से हम प्लान करने वाले हैं। आपको क्या करना है, टेलीग्राम पर जाना है, ज्वाइन हो जाना है, जो ट्रेड्स देता हूँ वो देखना है, जो आपको स्कैल्पिंग के लिए लेवल्स देता हूँ वो देखना है। फॉर एग्जांपल बावन हज़ार चार सौ का मैंने लेवल दिया था, निकलते ही देखो कितना अच्छा ब्लास्ट आया। तो इस तरीके के आपको जो मूव है वो वहीं देखने को मिलेंगे। मेरा काम आपको सिखाने पे ज़्यादा है, इसलिए मैं आपको कॉल टिप्स नहीं देता हूँ। आप लो भी मत डायरेक्ट किसी से, बिकॉज आपका पैसा लगा हुआ है, ठीक है। तो पहले किसी के ऊपर ट्रस्ट करो, लर्निंग पर ध्यान दो, उसके बाद काम करो ना। चलिए वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ लो। Thank you so much.